हाय एवरीवन, आज हमारे पास ये डेटा है जिसमें प्रोडक्ट है एंड क्वांटिटी है एंड यहाँ पर हमें एक्शन लिखना है कि हमें इनके बेसिस पर क्या एक्शन यहाँ पर लेना है। तो जो एक्शन हमें लेना है वो कंडीशन के बेस पर लेना है और कंडीशन क्या है कि प्रोडक्ट क्वांटिटी अगर सौ से कम होती है तो हमें न्यू ऑर्डर प्लेस करना है, एल्स हमें प्लेस नहीं करना है। तो जब भी कंडीशन की बात आती है तो हम यूज करते हैं if function को। इफ के अंदर लॉजिकल टेस्ट पास करना होता है, value if true and value if false. अब इसको पास करके देखते हैं। इक्वल टू प्लस करके आप लिखेंगे if, bracket करेंगे ओपन। लॉजिकल टेस्ट का मतलब है आपकी कंडीशन जिसके बेस पर आपको चेक करवाना है। तो कंडीशन क्या है कि प्रोडक्ट की क्वांटिटी सौ से कम होनी चाहिए, तो क्वांटिटी वाले सेल को हम सिलेक्ट कर लेंगे, सौ से कम होनी चाहिए तो वो हम दे देंगे। उसके बाद कॉमा, अगर कंडीशन ट्रू होती है तो हमें क्या करना है कि न्यू ऑर्डर प्लेस करना है, तो वो हम यहाँ पर देंगे। पहले इन्वर्टेड कॉमा के अंदर आप देंगे क्योंकि ये टेक्स्ट है, ठीक है। प्लेस न्यू ऑर्डर हमने दे दिया। उसके बाद कॉमा, अब वैल्यू if false मतलब कंडीशन ट्रू नहीं होती है तो आपको क्या देना है। कंडीशन ट्रू नहीं होने का क्या मतलब है कि हमारा जो क्वांटिटी है वो सौ से ज़्यादा होगा। सौ से ज़्यादा होगा तो मतलब हमें कोई ऑर्डर प्लेस नहीं करना है। तो आपको यहाँ पे जो भी लिखना हो आप वो लिख सकते हैं। मैं लिख रही हूँ no action required, bracket close करके एंटर कर देंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा। अब इसको आप ड्रैग करके कंट्रोल डी से फॉर्मूला कॉपी हो जाएगा। तो जो भी हंड्रेड से ज़्यादा है उनमें आया है नो एक्शन रिक्वायर्ड एंड जो हंड्रेड से कम है उनमें आया है place new order. I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye.